आज हमने एक औषधि बनाई है, इसमें हमने चीनी का, मिश्री का और गुड़ का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं किया है। और यह खाने से आपको यदि सिर में दर्द होता है, खून की कमी है, गठिया की समस्या है या हड्डियों की कोई समस्या है या किसी भी प्रकार से शरीर में जकड़न रहती है और या फिर मांसपेशियाँ शिथिल होती हैं, शरीर में कमजोरी होती है, तो इन सारी चीज़ों को आप यदि यह पाउडर खाते हैं तो आपकी सारी समस्याएँ दूर हो जाती हैं। यहाँ पर देखिए हमने मूंगफली ली हुई है, सफ़ेद तिल लिए हैं, आप चाहें तो काले तिल भी ले सकते हैं। और इसके साथ साथ आप सर्दियों में जब भी सेवन करते हैं तो गुड़ के साथ आप ज़रूर सेवन करते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें गुड़ का सेवन नहीं करना है। यहाँ पर देखिए हमने मास्टर बीज लिया हुआ है। जो लोग शाकाहारी होते हैं और जो लोग मांसाहारी होते हैं, तो मांसाहारी वाले लोगों को जो पोषक तत्व मांसाहार से मिलता है वही शाकाहारी लोग यदि अलसी का प्रयोग करते हैं तो सारे विटामिन, सारे मिनरल्स यानी मल्टीविटामिन इसमें सबसे ज़्यादा होता है। तो यह हमें एक कटोरी अलसी के दाने ले लेने हैं। और यहाँ पर देखिए हमें गुड़ का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है, हम एक नेचुरल चीज़ का प्रयोग करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने तिल को, मूंगफली को और अलसी को यहाँ पर भून लिया है। जब भी आप अलसी भूनेंगे तो देखेंगे ये फूल जाती है और बहुत ही चटर-पटर होती है। तो हमें इसको ज़्यादा नहीं इसको भूनना है, बस हमें थोड़ा मीडियम ही भूनना है। अब तीनों चीज़ों को भून कर हमने रख लिया है। यहाँ पर देखिए मिठास के लिए हमने महुए महुआ लिए हैं। तो महुआ वैसे भी नेचुरल चीज़ होती है, इसमें नेचुरल मिठास होती है। आप जिस हिसाब से मीठा खाते हैं उस हिसाब से आप महुआ लें और महुए में खुद की मिठास होती है तो उस हिसाब से आप क्वांटिटी रखें। यहाँ पर महुए को हमने मोटे तले में भून लिया है। गांव में लोग क्या करते हैं कि जो मटके होते हैं तो मटके को फोड़ लेते हैं और उसको एक कढ़ाई जैसे बनाकर उसमें भूनते हैं। लेकिन यहाँ पर मतलब शहरों में तो लोग इस तरीके से भूनते नहीं हैं। तो आप जब भी महुए को भूनें तो ये देखिए क्रिस्पी हो गया है अच्छे से और ये अच्छे से टूट जाता है। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमें मूंगफली ले लेना है, यानी इन तीनों चीज़ों को हमें पीसना है। तो पीसने के हम दो तरीके बता रहे हैं। गांव में तो खलबट्टे से लोग पीसते हैं, तो आपके पास मिक्सी है तो मिक्सी से भी पीस सकते हैं। यहाँ पर देखिए तीनों चीज़ें हमने डाल दी हैं, अब इनको हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए ये पाउडर बिल्कुल हमारा बन के तैयार है। जो लोग महुए का सेवन नहीं करते हैं या बच्चे हैं तो बिना महुए के आप इस पाउडर को दूध या पानी के साथ भी आप ले सकते हैं। यहाँ पर हमने महुए डाल दिए हैं। आप चाहें तो चारों चीज़ों को इकट्ठे भी डाल सकते हैं। कोई भी हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स नहीं डाला है, ना ही महंगी महंगी चीज़ों का यहाँ पर हमने कोई प्रयोग किया है। सिर्फ नेचुरल तरीके से, देसी तरीके से जो हमारे बुज़ुर्ग लेते खाते थे सर्दियों में, इसका सेवन आप तीन महीने यानी फरवरी, दिसंबर, जनवरी और फरवरी तक कर सकते हैं। आप एक एक दो दो चम्मच यदि खाते हैं नियमित रूप से सर्दियों भर तो आपको सर्दी, जुकाम, खांसी किसी भी तरह की कोई तकलीफ़ नहीं होगी, ना हड्डियों की कोई समस्या होगी, ना ही आपको खून की कमी होगी। तो यह टेस्टी भी लगता है और हेल्दी भी होता है। उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you for watching.